वंदनीय संत समाज, धर्म प्रेमी सज्जनों एवं माताओं, आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सबके जीवन सुखद एवं मंगलमय एवं शांतिप्रिय हो। नया वर्ष, न जाने हम सब ने कितने नए वर्ष देख चुके, आज फिर से एक नया वर्ष आ गया। न जाने हमने कितने नए वर्ष के वर्ष गिनते रह गए, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 नए वर्ष गिनते गिनते निकल गए, लेकिन क्या जीवन में भी नयापन आया है? नया कुछ है या नहीं? वही दिन है, नया कहाँ हुआ? लोग कहते हैं नए मकान, वही पुराने लोहे को गला करके रूपांतरित करके छड़ बनाया जाता है, वही पुराना लोहा है, वही मिट्टी है उसको रूपांतरित कर दिया जाता है, पुराना मिट्टी है, वही रेत है, रूपांतरित होने के बाद में छन करके नदी से आता है, नया बना दिया, नया कह देते हैं। नया तो है नहीं, नया कुछ भी नहीं है। जो हम कपड़ा पहनते हैं, लोग कहते हैं नया कपड़ा, नया नहीं है कपड़ा। कब के रुई गोदाम में पड़ा हुआ था, वह कपड़ा, वह रुई से बना हुआ कपड़ा है, पुराना रुई है। नया कहाँ हुआ फिर? नया कुछ भी नहीं है इस दुनिया में। जो भी चीज़ देखने में आ रही है वो नया नहीं हो सकता है, पुराना हो सकता है, पुराना ही है, नया है। एक अद्भुत चीज़ है नया, जिसे लोग नए नहीं जानते हैं, और उस नया चीज़ को नए नए ढंग से अपने जीवन को नएते हैं, अपने जीवन को नए करते हैं, अपने जीवन का नवनिर्माण करते हैं। वो लोग समझ सकते हैं कि नया क्या चीज़ है। नया है, अद्भुत चीज़ है, वो है नया आपके जीने की कला। आज तक हमने शिकायत भरी जिंदगी जी है, आज तक हमने तेरे मेरे वाली ज़िंदगी जी है, आज तक हमने शिकवा और शिकायत, डर और भय रहित जिन भय भरी ज़िंदगी जिए हैं। आज से हम बादशाहत की ज़िंदगी जीते हैं, तो आज ही हमारा दिन नया हो गया। आज तक हम मन में द्वेष का भाव रखते थे, आज तक हम मन में क्रोध का भाव रखते थे, लोभ का भाव रखते थे, वैर का भाव रखते थे। इन सारे भावों को हटा करके मन में अब एक शांति का स्रोत जगाते हैं, मन में प्रेम का उत्साह जगाते हैं, तो आज के आज ही दिन हमारे लिए नया वर्ष हो सकता है।
और ये चीज़ जीवन में नहीं हो रहा है तो ना जाने कितने नए वर्ष बीत गए और कितने नए वर्ष बीत जाएंगे, हम जहाँ के तहाँ रह जाएंगे। दिन निकलता चला जाएगा, शाम ढलती चली जाएगी, जिंदगी यूं ही करती रह जाएगी, हम जहाँ के तहाँ पड़े रह जाएंगे। हमारी उम्र घटती चली जाएगी, शरीर की अवस्था बढ़ती चली जाएगी, शरीर जर्जर होता चला जाएगा, मन, मन वही उफान शैतान में लगा रहेगा, वही पुरानी चीज़ों में, वही तू तू मैं में, वही राग में, वही द्वेष में, वही तेरे मेरे में, पुरानी चीज़ों में लगा रहेगा। समाज में, परिवार में हर चीज़ का विकास हो, धन का, द्रव्य का, परिवार का, गाड़ी, धन दौलत, सब चीज़ का विकास हो, लेकिन इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण विकास है, महत्वपूर्ण वह विकास है मन का विकास। मन में नया विचार आना ही सबसे बड़ा नया हो सकता है। इससे नया मेरे हिसाब से इस दुनिया में कोई चीज़ नया नहीं है। सारे चीज़ पुराने हैं, सारे चीज़ जर्जर होने वाले हैं, सारे चीज़ टूटने और फूटने वाले हैं, सारे चीज़ सड़ने और गलने वाले हैं। सिर्फ एक नया विचार, एक नई क्रांति जीवन में, एक नए लहर जीवन में। मुझे अब बादशाहत की ज़िंदगी जीना है, मुझे प्रेम और उत्साह की ज़िंदगी जीना है, मुझे डर और भय रह-, भय रहित ज़िंदगी जीना है, मुझे डर और भय वाली ज़िंदगी नहीं जीना है। और मेरे जीवन में ऐसा कोई भी काम ना हो जिसकी वजह से मैं डर करके जीऊँ। मेरे जीवन में ऐसा कोई भी खोट ना हो जिसकी वजह से मैं अपने ही परिवार वालों के साथ दूरी बना लूँ मैं, और परिवार वाले मेरे से दूरी बना ले। यदि आज ये जीवन में हम लागू कर लेते हैं अपने लिए, तो शायद हमारे जीवन में नयापन आ जाएगा। हर व्यक्ति में दोष है, हर व्यक्ति में दोष है, लेकिन हर व्यक्ति में अच्छाई भी है। उनकी अच्छाई को देखें। हमारे जीवन में इतने दोष हैं, इतना दोष है कि यदि हम अपने आप को देखते हैं तो बाहरी लोगों को देखने की फुर्सत ही नहीं रह जाती है। हम रूपांतरण करें, अपने जीवन को बदले, अपने जीने का तरीका बदले, अपने देखने का अंदाज बो-, बदले, अपने बोलने का अंदाज बदले, अपने सोचने का अंदाज बदले, एक नए लहर पैदा करे जीवन में अपने। ये एक ऐसा लहर है जो कि हर व्यक्ति बीज बो सकता है इस लहर का। हर व्यक्ति अपने जीवन में परिवर्तन कर सकता है, हर व्यक्ति अपने जीवन में जोश भर सकता है। हर व्यक्ति के पास वो ताकत, वो शौर्य है जिसके बदौलत आदमी बादशाहत की जिंदगी जी सकता है।
हर चीज़ पुराने हो सकते हैं, लेकिन विचार कभी पुराने नहीं होते हैं। आज मैंने सोचा आज अच्छा जीवन का शुरुआत करूंगा, अच्छा जीवन का शुरुआत करता हूं। कल फिर सोचता हूं मुझे एक नई ज़िंदगी की ओर चलना है, मुझे एक नए यात्रा तय करना है, मुझे एक नए सफ़र की ओर चलना है, और मैं अपने सफ़र की यात्रा बढ़ाता चलता जाता हूँ। जीवन में नया हो सकता है। हमने ना जाने, हमने ना जाने कितने वर्ष बीत चुके, पुराने हो गए सब। ना जाने कितने कैलेंडर बदलते चले गए, ना जाने कितने कपड़े बदलते चले गए, लेकिन क्या आज तक हमने पुराने विचार को उखाड़ के फेंकने की हिम्मत रखा? क्या हमने ये सोचे कि मुझे अब बादशाहत की जीवन जीना है? बहुत लोग आज के दिन नए वर्ष में बहुत क्या कम से कम पचास प्रतिशत लोग, पचास प्रतिशत लोग नए वर्ष में संकल्प लेते हैं कि अब मुझे नए वर्ष में मुझे नए जीवन की शुरुआत करना है। पचास प्रतिशत लोग शुरुआत करते हैं और शुरुआत मैंने भी किया है और मैं इस शुरुआत में असफल रहा हूं अधिकतम बार, लेकिन सफल भी हुआ हूं मैं। और मेरे जैसे ना जाने कितने पचास प्रतिशत लोग प्रयास करते हैं कि आज से मैं नई ज़िंदगी का शुरुआत करता हूं, आज मैं क्रोध नहीं करूंगा, आज मैं तेज नहीं बोलूंगा, आज मैं प्रेम से बात करूंगा, आज किसी के तरफ भी मुझे आवाज़ नहीं उठाना है। ना जाने कितने हजारों लाखों और करोड़ों लोगों ने संकल्प लिया होगा। आज के दिन ना जाने कितने करोड़ों लाखों लोगों ने संकल्प लिया होगा, लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि संकल्प एक जनवरी को ले रहे हैं और एक जनवरी को संकल्प लेते हैं कि मुझे अब जीवन भर मुझे एक नए जीवन की शुरुआत कर देना है, लेकिन दुर्भाग्य ये होता है कि वो संकल्प दो जनवरी का मुंह भी नहीं देख पाता है। सबसे बड़ी दुर्भाग्य है हमारे जीवन का, सबसे बड़े दुर्भाग्य है। एक जनवरी को संकल्प लेता है, लेते हैं कि हमको जीवन को गढ़ना है, जीवन को छिलना है, जीवन को संवारना है, जीवन को मांझना है, जीवन को परमार्जित करते चले जाना है, जीवन को मुझे निचले स्तर से ऊपर उठाते चले जाना है। बहुत सारे संकल्प लेते हैं और मुझे प्रेम और बादशाहत की ज़िंदगी जीना है। बहुत सारे संकल्प लेते हैं और संकल्प लेने वालों में से कोई एक प्रतिशत लोग सफल हो जाते हैं, वो अपने जीवन को धन्य बना लेते हैं। वही लोग बुद्ध, KABIR, महावीर, ईसा, मोहम्मद जैसे महापुरुष बनते हैं। बाकी तो हम जैसे लोग हैं जो थोड़ी-थोड़ी बातों में उलझते और पुलझते रह जाते हैं। हम अपने ही जीवन को नहीं छिल पाते हैं, अपने ही जीवन को नहीं संवार पाते हैं, बस दुख भरी जिंदगी जीते हैं। इसी का नाम है दुख भरी जिंदगी।
हम जीवन को संवारे, आज ये अवसर मिला है। सदगुरु कहते हैं यहाँ ही सम्मल कर ले, आगे विषयी बाट। आज अवसर मिला है, आज सम्मल इकट्ठा कर ले। कौन सी सम्मल? कोई आदमी रास्ता में चलता है, कहीं लंबी यात्रा हो तो लंबी यात्रा हो तो सबसे पहले अपनी भोजन की तैयारी करता है, कल क्या खाएंगे, परसों क्या खाएंगे, पूरा एस्टीमेट बना लेता है, सम्मल लेकर के चलता है। लेकिन क्या हमें अपने जीवन के लिए सम्मल बनाया? क्या हमने अपने जीवन को एक सुंदर रूप ढालने के लिए, एक सुंदर व्यवस्थित ढंग देने के लिए, सुंदर आकार देने के लिए क्या हमने सम्मल किया है? वो कौन सा सम्मल है? ये खाने पीने का संबल नहीं, ये धन द्रव्य का संबल नहीं, ये संबल तो सब लोग करते हैं, गरीब लोग भी करते हैं, अमीर लोग भी करते हैं, आश्रमवासी भी करते हैं, गृहस्थ भी करते हैं। ये संबल को धन इकट्ठा करते हैं, घर बनाते हैं, साधु आश्रम बनाते हैं, परिवार वाले अपने परिवार के लिए सुख देखते हैं, साधु संत अपने लिए नहीं देखते हैं, समाज के लिए देखते हैं। इतना अंतर है। अगर ये कहा जाता है समाज के, कहीं भी समाज में साधु अगर अच्छे साधु है, कहा जाता है तुमको इस आश्रम में नहीं रहना है, वो विवाद नहीं करते हैं, चले जाते हैं, ठीक है भैया मैं चला जाऊंगा, विवाद नहीं करते हैं। ये साधु और गृहस्थ में इतना अंतर होता है। लेकिन गृहस्थ में भी बहुत अच्छे लोग होते हैं जो न लड़ते हैं न झगड़ते हैं, प्रेम से जीते हैं। बहुत से गृहस्थों को मैंने देखा है, कभी किसी के साथ टकराहट नहीं करते हैं। मैंने बहुत से गृहस्थों को देखे हैं जो कभी आपस में भाई और भाई लड़ते नहीं देखा, कभी देरान और जेठान को लड़ते नहीं देखा। ऐसे लोग जीवन को परिमार्जित करते हैं, ऐसे लोग मानव के सृष्टि में गिनती में आते हैं, बाकी तो सब बदतर की जिंदगी जीते हैं। मैंने कहा कि अस्सी पचास प्रतिशत लोगों में से, संकल्प करने वालों में से 50 में 49% लोग विफल हो जाते हैं, उस संकल्प का दूसरे दिन का मुंह नहीं देख पाते हैं। एक आदमी 1 जनवरी को संकल्प लेता है कि आज से मैं गुटखा नहीं खाऊंगा। एक गुटखा खाने वाला आदमी 4 घंटा बाद गुटखा शुरू कर देता है, वो दिन भर भी नहीं बीत पाता है आदमी का, गुटखा शुरू कर देता है, उनका संकल्प खत्म हो जाता है। एक आदमी सोचता है घर में मैं आज किसी के साथ लड़ाई नहीं करूंगा, जैसे ही घर में जाता है बच्चों के साथ, परिवार वालों के साथ लड़ना शुरू कर देता है। जीवन को छिलना और गढ़ना संवारना ये बहुत आसान है, लेकिन उतना ही कठिन है। जितना आसान है उतना ही कठिन है। वैसे ही सदगुरु KABIR की बातें सबके भेजे में पहुंचना, सबके दिमाग में पहुंचना उतना ही आसान है, लेकिन उतना ही कठिन है। आज पूरे भारतवर्ष में जितनी KABIR की वाणी गूंजती है, जितने प्रवक्ता हैं जो सदगुरु KABIR के वाणियों को लेकर के गुणगान गाते हैं और रामायण वाचक हो, कथावाचक हो, कहीं ना कहीं सदगुरु KABIR के वाणी को अपनी बात रखते हैं। इसलिए मैं कहा सदगुरु KABIR के बातें जितनी ही सरल है उतना ही कठिन भी है, उतना ही कठिन भी है। कठिन क्यों है? सदगुरु KABIR का मार्ग एकला मार्ग है। सदगुरु KABIR का मार्ग मोक्ष मार्ग है। सदगुरु KABIR का मार्ग झंझट और उलझन से हटा हुआ मार्ग है। और सदगुरु KABIR का मार्ग सबसे अच्छी बात यह है कि कर्म कांड और पाखंड से हट करके मार्ग है। आज पूरे भारत में कर्मकांडी बढ़ते चले गए, आज पूरे भारत में गुरुओं की संख्या बढ़ती चली गई और आज हर जगह बिजनेस लगा हुआ है, हर जगह धार्मिक बाजार चल रहा है। धार्मिक बिजनेस सबसे ज़्यादा बदमाशी। मैं अपनी बात शुरुआत दूसरी से किया था, लेकिन धर्म की बात आई तो मैं कहूँ सबसे ज़्यादा बदमाशी आज धार्मिकों में चलता है। धर्म के नाम पर ना जाने कितने खून बहा दिए जाते हैं, धर्म के नाम पर ना जाने कितने लूटे जाते हैं, कितने खसोट किए जाते हैं, धर्म के नाम पर सब चलता है। एक कथावाचक यहाँ बैठ कर के कहते हैं, एक, एक व्यक्ति ने एक घड़ा में भोजन बनाया, एक घड़ा का भोजन पचास हजार लोगों को पूर गया, उसके बाद भी बच गया, सब लोग आराम से ताली बजाते हैं। इसे कहते हैं अंधी भीड़। और ये होता है कथा में, मैंने सुना है। ये धार्मिक, धार्मिक झूठ है। ये, ये धार्मिक झूठ से जीवन में बदलाव नहीं होता है। आज हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में लड़ते हैं धार्मिकता के नाम पर, धार्मिकता के नाम पर लड़ते हैं, बिजनेस के नाम पर नहीं लड़ते हैं। एक ही दुकान पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जाते हैं, लेकिन एक ही जो धर्म की जगह है जहां मन की शांति की बात होती है, जहां अध्यात्म की बात होती है, वहां हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक जगह नहीं जा सकते। मंदिर में हिंदू मुस्लिम एक जगह नहीं जा सकते, या तो हिंदू बस जाएंगे मंदिर में, लेकिन मुस्लिम नहीं जा सकते। लेकिन जहां मस्जिद है वहां हिंदू नहीं जा सकते। ये धार्मिक लड़ाई है। धर्म के नाम पर आज से 500 वर्ष पूर्व न जाने कितने खून बहा दिए जाते थे। कांट मार कांट चलता था, हिंदू मुस्लिमों में ईसाइयों में खून की गंगा की नदी बहती थी। आज धार्मिक उसे कहते हैं जो 4 घंटा मंदिर में पूजा कर ले, लंबा चोआ चंदन लगा ले, लंबा कंठी पहन ले, सफ़ेद वस्त्र धारण कर ले, वो धार्मिक नहीं। मैं धार्मिक उनको नहीं कहता हूँ। मैं तीर्थ यात्रा कर ले वो धार्मिक नहीं, मंदिर में पूजा कर ले वो धार्मिक नहीं।
गांजा का दम लगाते हैं, धार्मिक कहलाते हैं। तीर्थ यात्रा कर लेते हैं, धार्मिक कहलाते हैं, लेकिन मन में छल का भाव रखते हैं, क्या धार्मिक हो सकते हैं? मन में द्वेष का भाव रखते हैं, क्या धार्मिक हो सकते हैं? आज बड़े बड़े मंदिर में और मस्जिदों में बड़े बड़े पुजारी बैठे हुए हैं, जहां ना जाने पैसा के लिए एक व्यापार चल चुका है। हमारे गुरुदेव सदगुरु अभिलाष साहेब जी कहा करते थे, जिस आदमी को कुछ नहीं आता हो वो एक मंदिर, एक पत्थर का मूर्ति बना ले और मंदिर बना ले, उनका बिजनेस चल पड़ेगा, चल पड़ेगा, जरूर चल पड़ेगा। आज भारत एक ऐसा देश है जहां ना जाने कितने लोग इलाज की वजह से मर जाते हैं, कितने लोग अनपढ़ हो जाते हैं। ये बात इसलिए कह रहा हूं मैं, भारत में जितनी जनसंख्या, जितनी जनसंख्या में आपके भारत देश में मंदिर होंगे, उतने आपके भारत में ना ही हॉस्पिटल है, ना ही उतना स्कूल है जितने मंदिर होंगे। सबसे बड़े आय का स्रोत धार्मिकों के लिए। सदगुरु KABIR इन बातों का खंडन करते हैं। और सदगुरु KABIR ने कोई जगह आश्रम नहीं बनाया, हम लोग भी करते हैं, लेकिन हमारा अपने अपने सिद्धांत को साफ मानते हैं। लेकिन मैं कह रहा हूं उन बातों पर आप मत जाइए, आप इन बातों को तौलिए, आप इन बातों को संवारिए, सोचिए कि सही क्या है, हकीकत क्या चीज़ है। हम लोगों ने भी आप लोग दिए उस आश्रम में रहते हैं, लेकिन समाज के लिए जो करते हैं और जो नहीं करते हैं, साधु बन करके साधु का जीवन नहीं जी रहे हैं, साधु बन करके धन के, धन के प्रति लोभ है, काम इच्छा नहीं रोक पा रहे हैं, क्रोध की भावनाओं को नहीं रोक पा रहे हैं, मतलब साधु नहीं हो सकते वो। समाज के लिए न्यौछावर हो जाना। स्वामी विवेकानंद जी कहा करते थे, यदि तुम समाज की सेवा करना चाहते हो तो शादी मत कराना, तब समाज की सेवा कर सकते हो। इसलिए आज धार्मिकों में जितना बोलबाला है झूठ का, उतना और कहीं नहीं है, धार्मिकों में चलता है। तीर्थ यात्रा करना, गंगा नहाना, मोदी, मक्का मदीना जाना, प्रयाग जाना, ये कुछ देर के लिए आदमी को शांति मिल सकती है, लेकिन वस्तुतः शांति का स्रोत ये नहीं है। शांति का स्रोत अपने ही अंदर में। सुख ढूंढ रहे हो बन बन में, वह है तेरे अंदर। सदगुरु अभिलाष साहब की कविता है, जिसे तुम ढूंढते हो बन बन में ढूंढते हो, वह तुम्हारे अंदर में है। सदगुरु अभिलाष साहेब जी कहते हैं।
न जाने आदमी कहाँ कहाँ भटकता है सुख के लिए और सुख के स्रोत के लिए। आदमी मंदिर और मस्जिद में जाता है, याचना करता है, लेकिन जो हकीकत भगवान है उनसे वंचित रह जाते हैं, हकीकत भगवान से वंचित रह जाते हैं। दुनिया में आत्मा और परमात्मा के दर्शन कराने वाले भी हो गए हैं अब, जो आत्मा और परमात्मा का दर्शन कराते हैं। मैं एक जगह गया था तो कहे ये सब दुनिया कुछ ही समय में प्रलय होने वाला है, एक जगह का है, और करीब वहाँ हजार लोग थे, बहुत बड़ी हाल थी, बहुत बड़ा हाल, उसमें कहे प्रलय होने वाला है। मैं कहा बहुत अच्छी बात। मैंने एक प्रश्न किया, मैं एक प्रश्न करना चाहता हूँ, आप उत्तर देंगे? तो कहे प्रश्न करिए। प्रलय होने वाला है, हकीकत में क्या प्रलय होगा? तो कहते हैं हाँ, प्रलय एक न एक दिन हो करके रहेगा। मैंने कहा आप विश्वास करते हैं इन बातों में प्रलय होगा? तो कहते हैं हाँ विश्वास करते। तो मैंने उनको एक प्रश्न किया, यदि प्रलय होना ही है तो आप इतना सारे अपना जो क्षेत्रफल बढ़ाते क्यों जा रहे हैं? आप इतना मकान के ऊपर मकान क्यों बनाते चले जा रहे हैं? या आपके पास मकान की कमी नहीं है, पर भी इतने मकान हर साल ना जाने कितने हजारों फीट मकान ठोक देते हैं आप। आपको विश्वास नहीं है आपके प्रलय होने वाले हैं, फिर बनाते क्यों हैं आप? आप इकट्ठा क्यों करते चले जा रहे हैं? तो उन्होंने क्या कहा, आप यहाँ एक महीना रहिए तो सारी बात समझ में आ जाएगी, और एक महीना रहूँगा तो अपना गुड़ खिलाएंगे मुझे। मैं इन चीज़ों पर विश्वास नहीं करता। भगवान मैं मानता हूँ, भगवान नहीं मानता हूँ नहीं। बहुत से लोग कहते हैं कबीरपंथी भगवान का खंडन करते हैं। मैं भगवान का खंडन नहीं करता हूँ, लेकिन मैं असली भगवान को मानता हूँ। जिन्होंने हमको बनाया, जिन्होंने हमारा निर्माण किया, उन भगवान के मैं भरोसे बैठता हूँ मैं, न कि जिनको हमने बनाया। आज भारत का दुर्भाग्य है कि आदमी जिन भगवान ने हमको पैदा किया उन भगवान के साथ आविष्कार करते हैं, उन भगवान के साथ अवहेलना करते हैं और अपने हाथों से पत्थर का मूर्ति निर्माण कर लेते हैं, उसके सामने नाक रगड़ते हैं और माता पिता के साथ बहिष्कार का भाव। क्या जीवन सुधर जाएगा? इसलिए नए वर्ष में मैंने कुछ देर आप लोगों के बीच कहा कि नए वर्ष में नए जीवन का शुरुआत करें हम, पुराने घिसी पिटी जिंदगी छोड़ दे हम, एक सुंदर जीवन का निर्माण करें, एक व्यवस्थित जीवन का निर्माण करें, एक अच्छे जीवन का निर्माण करें। हर कोई व्यक्ति फिर साधु हो सकता है। साधु कपड़े से नहीं, साधु कपड़े से नहीं। गुरुदेव जी ने एक प्रश्न उत्तर लिखा, एक व्यक्ति ने प्रश्न किया, संत कौन? तो सदगुरु अभिलाष साहेब जी ने उत्तर लिखा, संत कौन? गुरुदेव जी ने एक वाक्य में उत्तर लिखा, संत वह है जो दुखी नहीं होता है। गुरुदेव जी ये नहीं कहे कि सफ़ेद वस्त्र धारण करते हैं वो संत है, सन्यासी कलर पहनते हैं वो संत है, काला वस्त्र धारण करते हैं वो संत है, आश्रम में रहते हैं वो संत है। ये सारे अलंकारों को गुरुदेव जी ने किनारे कर दिया। एक वाक्यों में उन्होंने उत्तर लिखा, जो दुखी नहीं होता है वह संत है। आप सब भी संत हो सकते हैं और संत है। हम जीवन को परिमार्जित करें, निचले स्तर से ऊपर उठाए, जीवन को सुंदर गढ़े, सुंदर सुंदर रूप दे, सुंदर संवारते चले जाए। आपके अंदर वो भगवत्ता रूप है, बस जागृत करने की जरूरत है, बस उसको ऊपर उठाने की। एक उदाहरण दूं, फिर अपनी बात समाप्त करूं और आगे और संतों एवं विचारकों के विचार सुनेंगे। एक मूर्तिकार मूर्ति बना रहा था, एक व्यक्ति रास्ते से गुजरते हुआ गया उधर और मूर्ति का मूर्तिकार कार के पास जा करके कहते हैं, आपने क्या सुंदर मूर्ति बनाया है, इसकी कितनी ही विशेषता करूं उतना ही कम है। मूर्तिकार कहते हैं, भैया विशेषता मेरी नहीं है, विशेषता इस मूर्ति की है, मैंने बनाया नहीं है, मैंने इस मूर्ति में कुछ भी नहीं लगाया है, मैंने तो सिर्फ इतना थी, इतना बस किया था कि एक अनगढ़ पत्थर था, अनगढ़ पत्थर के अंदर मुझे मूर्ति दिखाई दे रही थी, मूर्ति पहले से विराजमान है, उसको मैंने सिर्फ छील करके निकालते गया, निकालते गया। जो आप पत्थर का मूर्ति देख रहे हैं ना, उसको मैंने बनाया नहीं है, उसके जो बाह्य अंश था, गलत अंश था, उसको काट काट करके, छील छील करके मैं निकालते गया, निकालते गया। अब सुंदर रूप बन गया, सुंदर मूर्ति दिखाई दे रहा है। ये इसके अंदर था, इसलिए यदि इसके अंदर नहीं रहता तो मैं ये मूर्ति नहीं बना सकता। वैसे ही हर व्यक्ति के अंदर वो जोश, वो उत्साह, वो नए रास्ते, वो नए जीने का अंदाज, वो नए तरीका हर व्यक्ति के अंदर मुझे दिखाई दे रहा है। हर व्यक्ति अपने जीवन को संवार सकते हैं, हर व्यक्ति अपने परिवार को सुंदर बना सकते हैं, हर व्यक्ति अपने माहौल को सुंदर बना सकते हैं और अच्छा जीवन जी सकते हैं।